Hello everyone, welcome to our channel तो दोस्तो आज हम लेके हैं आपके लिए English spoken का एक normal batch जिसमें हम daily बात किया करेंगे कुछ 50 के लगबग sentences जो हम पहले practice किया करेंगे उसके बाद उनकी revision भी किया करेंगे दोस्तो अगर हमारी वीडियो को daily देखते हो तो आपकी English सुधरना लाजमी है उसके बाद आप कोई भी course देख सकते हो जिसे आपको जो English से हलकी भुलकी जान बैचाना वो हो जाएगी तो आज हम शुरू करेंगे आज हमारा पहला दिन है ये वीडियो दोस्तो पहले हम 30 दिन की लाएंगे तीज दिन लगातर हमारी वीडियो आएंगी शाम को साथ वज़े वीडियो आया करेगी हमारी अगर आपको आपने English को अपनी को सुधारना है तो आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक शिरे और सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसमें कोई भी टिप पनी या कोई भी दिक्कत आती है हमारी वीडियो में आप सुधार चाते है हमारे में किसी तरह का तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं ज्यादा समय खराब ना करते हो है हमें शुरू करते हैं पहली वीडियो से पहले से पहले सेंटेंस से पहले सेंटेंस क्या है कि क्या तुम इसे ठीक कर सकते हो इसको हमें इंग्लिश में बोलेंगे पापा आ गए तो तुम तो चिलाते ही रहते हो ऐसे थोडिना करते हैं वो वो तो mobile ही चलाता रहता है एक नंबर के जूटे हो तुम यू आर नंबर वन लायर नीमू न चोड़ दो स्क्वीज दा लैमन बकवास करना बंद करो स्टॉप टॉकिंग नॉनसेंस वो खाने में लगा हुआ है बता दूँ उसे भी वो ला लू मेरे पेट में चूहे खुद रहे हैं मतलब मैं बहुत ज़्यादा भूखा हूँ मेरा मन नहीं मानेगा माइ हार्ट वो नॉट बी रेड़ी माइ हार्ट वो नॉट बी रेड़ी बहुत हो गई पढ़ाई है मुझे खाना बनाना आता है सारा खेल मेनत का है तुमने उसे बोल नहीं क्यों दिया पैसे नहीं है वो रही आपकी चाहे इसे यहां रख दो कैसी लड़की हो तुम वट काइड ओ गर्ल यू आर मैने तो कब का कर लिया आई दिट तू लोंग एगो जाकर कह दो मुझे खाना बनाना पड़ेगा तो फिर छोड़ो देन लीव इट असल में वो जूट बोल रही थी अक्चली शी वास तैलिग अलाए असल में उसे सब पता था इन रेलिटी लीव एवरिथिंग चिलाना बंद करो स्टॉप शाउटिंग डरे तो नहीं थे यू दिडिट गेट अफ्रेड दिडिव शर्माई तो नहीं थे यू दिडिडिट ब्लस मैं खाना बना लेता हूँ आम एबल टू कुक दा फूड ख्रीद लो जो ख्रीदना है बाइ वट यू वट यू वट यू वट यू वट यू यू आलवेज फ्लाउंट यू आलवेज फ्लाउंट तुम इतराते बहुत हो यू फ्लाउंट अलोट तुम मना बहुत करते हो यू डिनाई अलोट यह आप पर अच्छी नहीं लगेगी अगर यह भी बोल सकते हैं इस शर्ट को वहाँ टांग दो ऐसे थोड़ी न खाते हैं मैं तो केवल बता रहा हूँ मुद्दे की बात करो गेट तो दो पॉइंट तो दोस्तों यह थे आज के हमारे 50 sentences जिनके हमने हिंदी के साथ English में प्रैक्टिस की है इसके बाद दोस्तों आपने revision करनी है इनकी उसके लिए मैं सिर्फ Hindi में बोलूँगा और आपको repeat करना है साथ में English को पढ़ना है उच्छे वाद में तो शुरू करते हैं क्या तुम इसे ठीक कर सकते हूँ तो आपने बोल दा है पापा आ गए तो आप बोलो अब English में वाट इप तुम तु चिलाते ही रहते हो ऐसे थोड़ी ना करते हैं ऐसे थोड़ी ना लगाना था वो तो मॉबाइल ही चिलाता रहता है एक नमबर के जूटे हो तुम नेमबून चोड़ दो बकवास करना बंद करो वो खाने में लगा हुआ है बता दूँ उसे भी बुला लूँ मेरे पेट में मेरे पेट में चूहे खुद रहे हैं फैमिस्ट मेरा मन नहीं मानेगा गुद नौट क्या मैं जाओं मैं क्यों देखूं ये तो मेरे पापा ही जाने प्यार की कोई उमर नहीं होती बहुत ओगई पढ़ाई तुमने तो मुझे फोन तक नहीं किया मुझे खाना बनाना आता है सारा खेल मेनत का है तुमने उसे बोलने ही क्यों दिया पैसे नहीं है साइदा नहीं है ये रहा आपका मुबाइल वो रही आपकी चाए इसे यहां रख दो कैसी लड़की हो तुम मैं तो कब का कर लिया जा कर कैदो मुझे खाना बनाना पड़ेगा तो फिर छोड़ो असल में वो जूट बोल रही थी असल में उसे सब पता है चिल्लाना बंद करू दरे तो नहीं थे शर्माये तो नहीं थे बलश शर्माना मैं खाना बना लेता हूँ खरीद लो जो खरीदना है तुम हमेशा इतराते हो तुम मना बहुत करते हो ये आप पर अच्छी नहीं लगेगी शर्ट सीधी पहन दो इस शर्ट को वहां टांग दो ऐसे थोड़ी न खाते हैं मैं तो केवल बता रहा हूँ मुद्दे की बात करो तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही 50 sentences जिसकी हमने पहले practice की English और Hindi में उसके बाद हमने उनकी revision भी की और दोस्तों आप मैं चाता हूँ कि आप वीडियो को एक बार और टू गुना करके तेजी से देखें स्पीड बढ़ाके देखें ता यो आपको एक वार और इनकी revision हो जाए और कलको मैं यह कहता हूँ आपको अगर आपने English सीखने है तो इन sentences को छोटे मोटे sentences को अपने daily life में यूज करें ता जो आपकी life में जो English speaking है वो अच्छी हो जाए और आपका जो लोगों के साथ बाचीत का हिसाब है वो थोड़ा attractive हो जाए इसी के साथ वीडियो के एंड करते हैं मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ Thank you